gehu ki kheti भारत में बड़े पैमाने पर की जाती है, चाहे वो भारत के मध्य राज्य हो, चाहे उत्तर पश्चिमी मैदानी इलाके हो, हर जगह पर गेहूं की खेती की जाती है। गेहूं की खेती करने वाले किसान भाइयों को एक ही बात की चिंता सताती है कि उनके गेहूं का उत्पादन कहीं कम न निकल जाए। उसके लिए किसान भाई अलग-अलग प्रकार की जो दवाएं आती हैं उनका उपयोग अपनी फसल में करते रहते हैं, चाहे वो यूरिया के साथ मिक्स करके डालने वाली दवाई हो, चाहे पानी के साथ ज़मीन में जड़ों तक भेजने वाली दवाई हो, किसी भी प्रकार की दवाई का उपयोग किसान भाई अपनी फसल में अधिक उत्पादन लेने के लिए हमेशा करते रहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं भी आपको एक ऐसी ही दवाई के बारे में बताने वाला हूं जिसका उपयोग अगर आपने अपनी फसल में किया तो निश्चित ही आपको अपनी फसल का बम्पर उत्पादन मिलने वाला है। जिस दवाई के बारे में मैं आपको बताऊंगा उसमें आपको किसी भी प्रकार का खर्चा नहीं है, सिंपल सा उसे आपको अपने घर पर बनाना है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK agriculture में। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करके अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को पूरा देखें अच्छे से जानकारी जानने और समझने के लिए, और चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना है। तो दोस्तों जिस दवाई के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ उसको आपको सिंपली अपने घर पर बनाना है, जो लगभग छः से सात दिन में बनकर तैयार हो जाएगी। उसके बाद आपको उसे प्रति लीटर, प्रति एक लीटर को एक टंकी जो पंद्रह सोलह लीटर का पंप आता है उसमें डालकर आपको अपनी गेहूं की फसल पर उसका स्प्रे करना है। बस इतना सा काम करना है और आपकी गेहूं की फसल काफ़ी बढ़िया हो जाएगी। इसके लिए आपको लेना है पंद्रह लीटर का एक पानी की टैंक, मतलब पानी का कुछ भी ऐसा लेना है जो दस या पंद्रह लीटर का होना चाहिए, जिसमें आपको पानी भर देना है। यहाँ पर मैंने भी जो है पंद्रह बीस लीटर का ये घड़ा लिया है, इसमें मैंने आधा पानी भर रखा है। मैं प्रैक्टिकल के तौर पर आपको बता रहा हूँ। अगर आप इसको ज़्यादा मात्रा में भी बनाना चाहते हो तो बड़ा वाला टैंक आप ले सकते हो, उसमें आपको बनाना है। और ये है गोबर का कंडा, ये जितना पुराना होगा उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। और हाँ, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, हम बनाने जा रहे हैं ह्यूमिक एसिड। ह्यूमिक एसिड के कार्य क्या होते हैं वो आप सब जानते ही हो, बार-बार बताने की ज़रूरत नहीं है। ह्यूमिक हमारी फसलों के लिए बहुत ही ज़रूरी है, जड़ों के विकास के लिए, पौध की वृद्धि के लिए, फल वृद्धि के लिए हर जगह ह्यूमिक का काम होता है। तो ह्यूमिक एसिड अगर हमें घर पर बनाना है, बहुत ही सिंपल तरीका है जो आप इस वीडियो में देख रहे हो। इस तरीके से गोबर का कंडा लेना है, उसको बारीक आपको तोड़ लेना है। इस तरीके से आप जब उसको तोड़ लोगे तो उस पानी का जो आपके पास जो घड़ा है उसमें आपको इसे डाल देना है।
लगा जो भी आप इसमें आठ से दस लीटर पानी में आप जो इस वीडियो में आपको दिखाया गया है, इतना बड़ा अगर आप एक गोबर का कंडा लेते हो, उसको तोड़कर उस पानी में आपको मिला देना है। मिलाने के बाद आपको क्या करना है कि उसको लगभग छः से सात दिन तक अच्छे से उसको ढक के रखना है। बस ध्यान एक बात का रखना है कि हवा नहीं जानी चाहिए। उसको पहले पानी में डाल के उसको अच्छे से हिला ले। उसको मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है तो वो मिक्स हो जाएगा, अच्छे से पानी में भीग जाएगा। इसके साथ में आपको कुछ भी नहीं मिलाना है और इसमें आपको फिर ऊपर से ढक्कन लगाना है। ढक्कन लगाए और ढक्कन में अगर आपको ऐसा लगता है कि हवा जा सकती है, ढक्कन टाइट नहीं है, तो उसके बीच में आप कोई भी प्लास्टिक की थैली वगैरह रख दे ताकि वो हवा पास ना होने दे और अच्छे से उसको टाइट करे और छः से सात दिन तक उसको रख दे। उसके बाद आपको क्या करना है, सात दिन बाद पानी को किसी भी छलनी में छान लेना है, जिससे ये जो कंडे हैं वो अलग निकल जाएंगे और जो पानी बचेगा वो आपका ह्यूमिक एसिड तैयार हो जाएगा। उसको एक लीटर को एक पंप में भरकर आपको स्प्रे करना है अपनी गेहूं की फसल पर और फिर रिजल्ट आपके सामने आएगा। ह्यूमिक की पूर्ति होने से फसल कलरफुल रहेगी, अच्छी ग्रोथ रहेगी, अच्छा फुटाव रहेगा और सब फ़ायदा ही फ़ायदा। तो किसान भाइयों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में जो जानकारी आपके साथ शेयर की गई है वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।